आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दालमोठ समोसा। हाँ, आपने सही सुना, दालमोठ का समोसा। क्या कभी आपने खाया है? नहीं? तो चलिए बनाते हैं आज की नई और यूनिक रेसिपी। I am sure आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम डो की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर मैदा लेंगे और इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे हम अजवाइन और मंगरेला, और साथ में ही हम ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से नमक। और फिर इसमें थोड़ा सा हम मोमोज़ के लिए, मोमो के लिए तैयार करेंगे, हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो यहाँ पर मैंने चार कप चार चम्मच ऑयल लिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको पता ना चले कि आप इसमें कितना ऑयल ऐड करना है तो जब आप इसे हाथ में लगाइएगा तो ये एक बॉल्स की तरह बन जाए, तो आप समझ जाइए कि ये इतना ऑयल ही इसके लिए काफ़ी है। तो देखिए ये लड्डू की तरह बन चुका है, तो हमारे लिए ये ऑयल काफ़ी है। तो अब हम इसे एक पानी की हेल्प से इसे एक टाइट डो तैयार कर लेंगे। तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर कर एक डो तैयार कर लेते हैं। और वैसे भी आपने तो बहुत बार खाए होंगे आलू के समोसे, पनीर समोसे। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही यम्मी लगता है खाने में। और मैंने दालमोठ की रेसिपी भी अपने वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ, और आप देखना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लिक कीजिएगा। अब डो तैयार हो चुका है। अब हम इसे कुछ देर का रेस्ट देंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसे 10 से 5 मिनट के लिए रेस्ट देंगे कवर कर कर। जब तक ये रेस्ट करता है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक पैन गर्म करने के लिए रख देंगे। और देखिए मैंने यहाँ पर दालमोठ को 2 से 3 घंटे के लिए पानी में सोक कर दिया है, या फिर आप जब तक पानी में सोक करिएगा जब तक ये थोड़ा मुलायम ना हो जाए। और पानी भी आप ज़्यादा इसमें ऐड मत करिएगा, सिर्फ आप इसे सोक होने तक ही पानी ऐड करिएगा। और देखिए ये गर्म हो चुका है तो हम इसमें ऑयल ऐड कर देते हैं। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे साबुत धनिया, अजवाइन, मंगरेला, पचफोरन और हरी मिर्च, अदरक। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। तो जब ये हल्की खुशबू देने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किया हुआ दालमोठ।
और इसे हम पानी सूखने तक या फिर थोड़ा और मुलायम होने तक ही कुक करेंगे। तो इसे कवर भी कर सकते हैं आप। तो मैं तो यहाँ पर इसे कवर कर कर ही कुक करूँगी। तो इसे मैं चारों तरफ से फैला देती हूँ और फिर मैं इसे किसी बर्तन से कवर कर इसे पानी सूखने तक मैं कुक कर लेती हूँ। और ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है और ये रेसिपी मेरी रेसिपी है। तो हम पाँच मिनट के बाद देखते हैं। तो देखिए पानी अच्छी तरह से सूख चुका है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो अब आई मसालों की बारी। तो मैं इसमें हल्दी ऐड करूँगी, लाल मिर्च ऐड करूँगी, जीरा पाउडर ऐड करूँगी, काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। और मैंने इसके इंग्रेडिएंट्स का नाम भी वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है। आप कितनी क्वांटिटी में ऐड करिएगा तो इसके लिए आपको वीडियो देखना होगा लास्ट तक। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी बॉयल किए हुए मटर, और ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो आप इसे ऐड भी कर सकते हैं या फिर छोड़ भी सकते हैं। और फिर मैं इसे एक दो मिनट के लिए और कुक करूँगी और फिर इसे हम दूसरे पैन में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे ब्लैक सॉल्ट, थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए चाट मसाला, और मैंने इसमें एक बड़ा मसाला ऐड किया है जो कि दही बड़ा वाला। आप ऐड करके देखिएगा, यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे मिक्सचर, और ये मिक्सचर बाज़ार का ख़रीदा हुआ है। और सारे इंग्रेडिएंट्स को अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देते हैं। अब दस मिनट हो चुका है। अब हमारा डो भी तैयार हो गया होगा। तो देखिए डो भी अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसकी लोई तैयार करेंगे समोसा बनाने के लिए। तो हम इसे छोटे-छोटे बॉल्स तैयार कर लेते हैं। मैं यहाँ पर मिनी समोसा बना रही हूँ तो मैं उसी आकार का ही बॉल्स लूँगी। अगर आप चाहते हैं बड़े-बड़े समोसा बनाने के लिए जो मार्केट में मिलता है तो आप बड़े-बड़े बॉल्स बनाइएगा। तो इसी तरह से हम सभी बॉल्स को तैयार कर लेते हैं। बॉल सब तैयार है। अब हम एक बेलन चकला लेंगे और इसे समोसा का आकार देंगे।
अब हम इसे किसी नाइफ की हेल्प से बीच से कट कर लेंगे और इसमें हम दालमोठ का मिक्सचर ऐड करेंगे और इसे हम चारों तरफ से पानी लगा लेंगे ताकि दालमोठ का मिक्सचर बाहर ना निकले। अब हम इसमें मिक्सचर को यानी दालमोठ को ऐड कर लेंगे। तो इसे एक शेप देते हैं और शेप देने के बाद हम इसमें एक चम्मच दालमोठ ऐड करेंगे। इसमें ज़्यादा दालमोठ ऐड मत करिएगा, नहीं तो वो फट जाएगा, क्योंकि ये आलू नहीं हो रहा है कि आप इसमें जितना भी भरिएगा तो ये नहीं फटेगा। और इसे दबा दबा कर हम बंद कर लेंगे सील को इस तरह से। तो देखिए एक समोसा तैयार हो चुका है। अब हम इसी तरह से बाकी समोसे को भी बना लेते हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम यहाँ पर एक कढ़ाई लिए हैं और उसमें ऐड करेंगे ऑयल को। और ऑयल यहाँ पर हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, सिर्फ हल्का मीडियम गर्म करना है। इससे हमारे समोसे बहुत ही क्रिस्प बनेंगे। तो हम इसे चेक करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा मैदा का डो डाल देंगे और जब ये हल्का धीरे धीरे ऊपर आने लगे तो हमारा तेल गर्म है। अब हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे समोसे को और इसे भी मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। और इसे जब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन हो ना जाए। तो देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है। तो देखिए धीरे धीरे गर्म भी हो रहा है और धीरे धीरे फ्राई भी। देखने में लग रहा है ना बहुत ही खूबसूरत, क्योंकि GharKaZaikaWithKhushbu में जो पकता है वही दिखता है। और ये हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल बाहर हो जाए।
अब आई सर्व करने की बारी, तो हम एक प्लेट लेंगे और उसे प्लेट पर रख लेंगे और साथ में ही हम ऐड करेंगे ग्रीन और रेड चटनी। मैंने इसकी भी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ, आप आई बटन पर क्लिक कीजिए। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म दालमोठ की समोसे। तो आप इसे अपने घर पर ट्राई करने के लिए इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए, जो कि ये हैं। अब हम इतने प्यार से इसे बनाए हैं तो टेस्ट करना तो बनता है, नहीं तो ये बुरा मान जाएगा। तो चलिए इसे टेस्ट कर कर भी बताते हैं कि ये कैसा बना है। तो देखिए कितना क्रिस्प है और ये अंदर से भी बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो हम इसे ग्रीन और लाल चटनी के साथ खाते हैं। वाह वाह, देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मेरे तो मुंह में पानी आ रहा था देखने के ही। तो मैं इसे खा रही हूँ, ये बहुत ही अच्छा है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक तो बनता ही है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने पर कोई भी कंजूसी मत कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग और यूनिक रेसिपी आप लोगों के लिए लाते रहती हूँ हमेशा अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। तो फिर मिलते हैं अगले नए रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKazaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।